नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि Jet Airways को लेकर उनतीस नवंबर यानी कि बीते कल एक इम्पोर्टेंट सुनवाई होने वाली थी, उसको लेकर यहाँ पर एक नई अपडेट सामने आई है। आप सभी लोगों को यहाँ पर बता दें कि इस समय Jet Airways के जो नए कंसोर्टियम हैं मुरारी लाल जलान और कार्लो कैपिटल, और Jet Airways के जो लैंडर हैं जिनमें सबसे बड़े इस एसबीआई बैंक है, इन दोनों के बीच में इस समय कुछ भी मैटर को लेकर सहमति नहीं हो पा रही है। लेटेस्ट जो खबर निकल कर सामने आ रही है उसके अनुसार एसबीआई बैंक यहाँ पर ये साबित करने में लगा हुआ है कि जो जेट का जो रिजोल्यूशन प्लान अप्रूव हुआ था उसके हिसाब से Jet Airways के जो नए मालिक हैं वो उन्होंने अपने सारे ऑब्लिगेशन फुलफ़िल नहीं किए हैं और ऐसे हालात में अब रिजोल्यूशन प्लान जो है वो ख़त्म होना चाहिए और जेट के जितने भी असेट्स हैं उन सारे असेट्स को बेचकर जेट के लेनदारों की पेमेंट कर देनी चाहिए। लेकिन अभी यहाँ पर इसको लेकर फाइनल सुनवाई जो है वो उनतीस नवंबर की जगह छः दिसंबर कर दी गई है, यानी कि छः दिसंबर को अब इसके ऊपर फाइनल डिसीजन लिया जाएगा कि आखिर Jet Airways का क्या करना है। आपको बता दें कि अभी भी Jet Airways के जो नए मालिक हैं वो लगातार इस कोशिश में लगे हुए हैं कि वो सक्सेसफुली Jet Airways को रिवाइव कर पाएँ और जो पुराना रिजोल्यूशन प्लान था उसके हिसाब से चलें। उन्होंने कोर्ट में भी यही दलील दी है कि रिजोल्यूशन प्लान के हिसाब से उन्होंने सारी ऑब्लिगेशन को फुलफ़िल किया हुआ है, लेकिन यहाँ पर एसबीआई बैंक का कहना है कि Jet Airways के नए मालिकों की तरफ से रिजोल्यूशन प्लान को सक्सेसफुली फुलफ़िल नहीं किया जा रहा है। जो भी है इसके ऊपर फाइनल अपडेट 6 दिसंबर को निकल कर सामने आएगा। इसके ऊपर कोई भी नई अपडेट सामने आएगी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतनी जानकारी थी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।